आप देख सकते हैं शिव शंकर की एक काफी खुफसूरत मूर्ती है अभी मैं हूँ पुरोडा विलेज में और मेरे साथ है एक चोटा सा डॉगी लेखिए प्यारा सा देख सकते हैं आप लकडी फाड रहे हैं और मैं आपको बता दूँ कि यहां की महिलाएं बहुत प्राना जी के घर में और यहां पर आग सेखी जा रही है शाम का वक्त है और काफी ठंड़ है यहां पर वेलकम टू हिमालन ग्लाइडर आज मैं हूँ विलेज पुरोडा में जो की उत्राखंड के बागश्यो डिस्टिक में है गाई इस वीडियो में आप देखेंगे विल सामने देखिyes अब यह है दिव्वी जोती पुब्ले के स्कूल पुरोडा और अब हम हम जा रहे है पुरोडा स्टेडियम के दाफ सामने यह नेав जाथ की सकार पुरोडा सामने यह लाफ साइड में यह है राजकी बालिकाश कॉलीज पुरोडा अब हम पहुंच चुकए है तोड़ा स्टुडियम में, यहाँ पर आजकल क्रिकिट नेट चल रहे हैं अमीद का वीरू, वीज़ पार करें लेगेन, बॉल अभी हम हैं पुरुडा के एक बहुती खुशूरत नौले पर, आमने देखिए यह है पुरुडा का नौला, आप देख सकते हैं सामने यह नौला बनाए गया है 1976 में नौले के अंदर देखिए आप बहुती साफ़ पान है अब देख सकते हैं शुशंकर की एक काफी खुशूरत मूर्ती है दो हाथ घंडित हैं मूर्ती है और उपरी इस्सा घंडित है आधा यह वाला इस्सा देखिए और इस तरब भी कोई मूर्ती रही होगी लेकिन यह भी कंडित कर दी गई है देखिए बहुती लाजबा मूर्ती है यह बहुती प्राचीन लॉले की ऊपर देखिए चाती इसकी पत्थर से बनाई गई है लंबे-लंबे इसमें पातर है कुमाणी लेंग्विज में इसे पातर बोले जाता है देखिए में पहुंच चुका हूँ विलेज पुरुडा में और यहां पर आप देख सकते हैं शाम के लगड़ियां उठाई जा रही है और इस तरह पूरा लगड़ियां रखी वही है लेखिए स्टोर करके लकड़ियां फाड़ी जा रही है यहां पर देखिए वाइस यह है चीड के पते जिसे पिरूल बोला जाता है और यह जानुरूं के बिच्छाने के काम आता है नीचे यह है पाड़ी पाला देखिए यहां पर देखिए आप रेता और सिमेंट के ब्लॉक्स बनाए गए है यहां देख सकते हैं आप स्वेटर बुने जा रही है सामने की तरफ दीखिए यहां पर है पूराना गोशाला हमें जिखिए पाला देखिए बुक्षब बची यहां अगगी है आप थाखिए झाल झाल इभी हम पहुच चुपे हैं पंचायत बहुन के पास में यहाँ पर हमा देखिये इफ काड़ी पालक कटके लिए जा रहser है कामाता का मंदिर पर देख सकते हैं लकड़ी फाड़ रहे हैं और मैं आपको बता दूगी यहां की मैलाएं बहुत परिश्टमी हैं और मेहनत से कभी नहीं टोटें लेखिए आप काफी जोश के साथ सामने है प्राइमरी स्कूल प्रोला देखिए और यह है पंचायदगर प्रोला कुछ गाओं उस तरह भी हैं देखिए यह है विलेच चनोली सामने की तरफ देखिए आप यह है लौकी देखिए मेरे साथ हैं दीपक सिंग थायत जो हमें आगे की तरफ ले जाएंगे मंदिर की तरफ तो चलिए यहां पर देखिए गाओं में सोलर लाइट्स लगी हुई हैं यहां पर देखिए यहां पर औरवनिक खार निकाली जा रही है मैं हूँ कतुरी मंदिर पुरड़ा में मेरे सामने जबर आप देखिए आप यह है कतुरी मंदिर यहां पर आप देख सकते हैं बच्चे खेल रहे हैं बच्चे खेल रहे हैं यहां पर देखिए कुछ बच्चे पेड़ में चड़े हैं यहां पर देखिए मैच चल पर है यहां पर देखिए मैं हूँ पुरूला विलेज के दूसरे नौले पर यहां पर देखिए एक नौला हो रहे है यहां पर देख सकते हैं गाओं में यहां तक गाड़ी यहां आ सकती हैं और टू विलर पूरे गाओं में जा सकती हैं देखिए सामने की तरफ सामने की तरफ देखिए एक ट्रडिशनल हाउस है पुरूडा विलेज में जादतर अभी पुराने मकान बहुत कम हैं ना के बराबर बड़ी मुश्किल से हमें एक मकान मिलाया है यह सामने की तरफ देखिए आप मैं अभी हूँ राना जी के घर में देखिए और यहां पर आग सेखी जा रही है शाम का वक्त है और कापि ठंडा है यहां पर और यहां पर देखिए पानी गरम करने के लिए रखाया कनस्तर में अभी मैं हूँ पुरोडा विलेज में और मेरे साथ है एक चोटा सा डॉगी देखिए प्यारा सा यहां पर देखिए काफी खुबसूरत हमारी पुरानी धरोवर यहां पर देखिए पाड़ी मुर्ग्या है यहां मुर्गियां देखिए लाड़ रहे है कि अब तक हम आदे यहां पर देखिए वोर्ग्यां गोम रहे हैं यह हैं शुमबा देखिये लोल ने खहले आख्याड. यह हैं लोलो में प्रिए है खहला देनल में फहला है अभी देख सकते हैं काहों का नजारा लाइट्स वगरा जल गई है यहां पर हलका अंदेरा होता हुआ गाइस सामने की तरफ देखिए जंगलों में आग लगी भी है यह देखिए अभी शाम के बच चुके है अच्छा है और हम देरे देरे अपने अगर की तरह वाफस जा रहे है अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब हीमालन ग्लाइडर फ्रैंक्स पर वाचिन